हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास 10 के फिजिक्स का जो इम्पोर्टेंट चैप्टर है मानव नेत्र एवं प्रिज्म, इसके जो इम्पोर्टेंट numerical है आज उन्हीं न्यूमेरिकलों को आज हल करने वाले हैं। फ्रेंड्स, आज जो प्रश्न आप सभी को कराएंगे इन्हीं में से 2024 में बोर्ड के एग्ज़ाम में 100% फ्रेंड्स सवाल छपेंगे। फ्रेंड्स, ये इसका विज्ञान का पार्ट 4 है जिसमें हम मानव नेत्र एवं प्रिज्म के इम्पोर्टेंट सवाल देखेंगे। फ्रेंड्स, आप सभी को पार्ट 1 में उत्तल दर्पण या अवतल दर्पण से संबंधित सवाल आप सभी को हल करा चुके हैं। पार्ट 2 जिसमें लेंस के सभी इम्पोर्टेंट सवाल हल कराए हैं। पार्ट 3 में अपवर्तनांक के इम्पोर्टेंट सवाल हल कराए हैं। ठीक है, आज हम पार्ट 4 देख रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने ये सवाल है। ठीक है, इस सवाल को हल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सवाल क्या है आपका कि किसी निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति का दूर बिंदु नेत्र के सामने 80 सेंटीमीटर की दूरी पर है। इस दोष को संशोधित करने के लिए आवश्यक लेंस की प्रकृति तथा क्षमता क्या होगी। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को आप बोर्ड के एग्जाम में हल कैसे करेंगे, तो आप पहले यहाँ पे लिखिएगा हल। ठीक है, या हल लिखने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपको क्या करना है कि इसमें कौन सा दोष है, निकट दृष्टि दोष, पहले इसी को लिख लीजिएगा। ठीक है, कि कौन सा दोष है, निकट दृष्टि दोष, तो यहाँ लिखिएगा nikat Drishti dosh, दृष्टि दोष। देखिए फ्रेंड्स, निकट दृष्टि दोष में आपको निकट दृष्टि दोष किसी व्यक्ति में उसे दूर करना है तो चश्मे में कौन सा लेंस प्रयोग किया जाता है उससे आप कोष्टक इस तरह बना के लिख लीजिएगा। कौन सा लेंस होता है पहले ही लिख लीजिएगा, अवतल लेंस। कौन सा लेंस प्रयोग करते हैं, अवतल लेंस। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, इतना चीज़ लिखने के बाद आपको क्या करना रहता है, अब इसको पढ़ने के बाद जो यहाँ पे अंक दिया है वो देखिए क्या दिया है। देखिए, निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति का दूर बिंदु नेत्र के सामने 80 सेंटीमीटर की दूरी पर है। ठीक है, यानी कि जो प्रतिबिंब बन रहा है फ्रेंड्स 80 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु का प्रतिबिंब बन रहा है। यहाँ पे आपको पता है कि प्रतिबिंब की लेंस से जो दूरी होता है उसको किससे दिखाते हैं, भी से दिखाते हैं, और भी का मान किसमें है, 80 सेंटीमीटर है। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स कि आपका निकट दृष्टि दोष होता है तो उसमें भी का मान आप क्या लेंगे, माइनस में होता है। ठीक है, इसके अलावा फ्रेंड्स आपको क्या होता है कि निकट दृष्टि दोष में आपको पता होगा कि निकट की वस्तु आपको दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती है, यानी कि आपको दूर की वस्तु कहीं पर रखा है तो वो दिखाई नहीं देगा। तो आपको यहाँ पे दूर बिंदु क्या लेना पड़ेगा, यानी यू का मान आपको लेना पड़ेगा अनंत। दूर बिंदु क्या होगा आपका अनंत, और यू का मान हमेशा किस में होता है, माइनस में होता है। ठीक है, अब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको पहले फोकस दूरी मतलब फोकस दूरी ज्ञात करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स लेंस के लिए सिर्फ एक ही फार्मूला है। आप सभी को जब लेंस पढ़ा रहे थे तो उसमें आप सभी को बताएं इसका फार्मूला। देखिए फार्मूला क्या है, वन अपान एफ बराबर one upon V minus one upon U, ठीक है, ये होता है। अब फ्रेंड्स देखिए इस सवाल को आपको हल करना है, देखिए कैसे आप हल करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे मान रखिए, देखिए वन अपान एफ आपको क्या करना है, ज्ञात करना है, इसलिए कि एफ का मान तो दिया नहीं है, बराबर वन अपान भी का मान कितना है फ्रेंड्स, माइनस अस्सी है तो माइनस अस्सी रखिए, माइनस वन अपान यू का मान किसमें है फ्रेंड्स, माइनस अनंत है, ठीक है, ये आपका अनंत है, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए इस सवाल को देखिए वन अपान एफ रखिएगा यहाँ पे इक्वल टू, ये माइनस नीचे तो ये माइनस ऊपर चला जाएगा, वन अपान अस्सी हो जाएगा, ठीक है। ये माइनस तो माइनस माइनस इसको क्या कर देगा, प्लस कर देगा, वन अपान अनंत हो जाएगा, ठीक है। और फ्रेंड्स एक चीज़ आप याद रखिएगा, देखिए यहाँ पे लिख भी देते हैं, इस चीज़ को आप ध्यान भी दीजिएगा कि वन अपान अनंत का मान क्या होता है, जीरो होता है, इसको ध्यान दीजिएगा, वन अपान अनंत का मान जीरो होता है। ये होता क्यों अभी बता देते हैं फ्रेंड्स। देखिए अनंत का मतलब होता है कि एक बटा के जीरो होता है, आप सभी पढ़े होंगे इसको कि अनंत का मतलब एक बटा के जीरो। देखिए एक बटा के अनंत का मतलब हुआ कि एक बटा के, देखिए एक बटा के जीरो हुआ, जब ये ऊपर जाएगा एक गुणे ये भिन्न पलट जाता है तो जीरो बटा एक हो जाएगा। अब देखिए इसको हल करेंगे तो क्या आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। ये आपको बाकायदे बताए थे फ्रेंड्स। अब अब डायरेक्ट याद रखिएगा कि एक बटा के अनंत है तो इसका मान क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को यहाँ पे देखिए, यहाँ फ्रेंड्स अस्सी है तो अस्सी कर लीजिए ना। देखिए क्या है कि एक बटा के एफ बराबर, अब देखिए ये माइनस एक बटा के अस्सी हो जाएगा और इसका मान क्या होगा आपका जीरो हो जाएगा, इसलिए एक बटा के अनंत का मान अभी बताएं कितना होता है, जीरो, ठीक है। इतना करने के बाद देखिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, इसमें यहाँ पे लिखिए एक बटा के एफ बराबर माइनस एक बटा के अस्सी कर लीजिए, इसलिए कि जीरो को जोड़ेंगे या घटाएंगे उसके मान में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे माइनस एक बटा के अस्सी हो गया ना। अब क्या करेंगे कि इसका तिर्यक गुणा किए, देखिए इसका इधर गुणा करेंगे और इसका इस साइड गुणा करेंगे, ठीक है। जब इसका गुणा करेंगे फ्रेंड्स देखिए क्या होगा, एफ का एक में करेंगे तो यहाँ पे सॉरी दोस्तों यहाँ पे माइनस एफ हो जाएगा, कितना होगा माइनस एफ, अस्सी का एक करेंगे तो ये अस्सी हो जाएगा, माइनस को इधर करेंगे तो एफ बराबर कितना हो जाएगा माइनस अस्सी हो जाएगा, कितना होगा यहाँ पे देखिए माइनस अस्सी सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। ये आया आपका फोकस, क्या आ गया फ्रेंड्स, फोकस दूरी आ गया, ठीक है, इस तरह। और फ्रेंड्स देखिए आपको सवाल दिखाते हैं, सवाल में पूछा क्या है आपसे, पूरा सवाल देखिए एक बार। देखिए यहाँ से इस दोष को संशोधित करने के लिए कौन सा लेंस था, आपको ऊपर ही बता दिया, अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। इसकी प्रकृति तथा क्षमता, यहाँ पे देखिए क्षमता पूछ रहा है तो पहले क्षमता निकालते हैं फिर उसके बाद सब प्रकृति इसका लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपको क्षमता का फार्मूला क्या होता है, आप सभी को बताए थे कि क्षमता बराबर वन अपान क्या होता है, पी बराबर वन अपान एफ होता है, ठीक है। अब देखिए इसको हल कीजिए, देखिए यहाँ पे एक है, एफ का मान कितना है माइनस अस्सी, इसका भाग देंगे, देखिए एक में अस्सी का भाग देंगे तो आएगा आपका एक दशमलव दो पाँच, और क्षमता का मात्रक फ्रेंड्स होता है आपका क्या, डायोप्टर, क्या होता है, डायोप्टर होता है, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे माइनस है तो क्या आएगा, माइनस, यानी कि क्षमता भी किस में आएगा, माइनस में ही आएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स निकट दृष्टि दोष में जो अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं उसमें आपका भी हुआ, यू हुआ, एफ हुआ और जो आपका क्षमता आ रहा है ये सभी आपकी किस में होते हैं फ्रेंड्स, माइनस में होते हैं, सभी किस में होता है फ्रेंड्स, माइनस में। तो यहाँ से आप ध्यान रखिएगा कि अवतल लेंस जो निकट दृष्टि दोष में प्रयोग करते हैं उसके लिए भी का मान, यू का मान और एफ होता है और क्षमता, ये सभी आपका किस में आते हैं, माइनस में आते हैं, ठीक है। तो अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप इसे लिखेंगे कैसे, अब यहाँ देखिए यहाँ पे लास्ट में तो आ गया, आंसर लिखेंगे इस तरह, ठीक। देखिए लेंस की प्रकृति व क्षमता क्या होगा, लेंस की प्रकृति, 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 लेंस की प्रकृति, ठीक है। यहाँ पे देखिए लेंस की प्रकृति और क्षमता सब क्या है, माइनस एक दशमलव दो पाँच डायोप्टर को डी से दिखाते हैं, ठीक है, ये आ गया। और इस निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए कौन सा लेंस प्रयोग करते हैं, तो फ्रेंड्स आपको बताएं निकट दृष्टि दोष को दूर करना है तो आपको अवतल लेंस का प्रयोग करना है, जो कि सबसे पहले ही आपको लिख के बता दिए थे ना, निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए कौन सा लेंस प्रयोग करते हैं, तो अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। तो इस प्रकार से इस सवाल को फ्रेंड्स हल करना है आप सभी को, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए आपका दूसरा नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि एक दूर दृष्टि दोष, देखिए यहाँ पे कौन सा दोष है फ्रेंड्स, अभी निकट दृष्टि दोष का सवाल हल किया, अब दूर दृष्टि दोष का सवाल देखिए कि एक दूर दृष्टि दोष वाले मनुष्य का निकट बिंदु 150 सेंटीमीटर है, यदि वह 25 सेंटीमीटर दूर रखी पुस्तक को पढ़ना चाहता है तो उसे कैसा और कितनी फोकस दूरी का लेंस प्रयुक्त करना चाहिए। देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, पहले आप लिखिएगा, आप हल लिखिएगा। हल लिखने के बाद पहले लिख लीजिए फ्रेंड्स कौन सा दोष है, तो ये है आपका दूर दृष्टि दोष। कौन सा दोष है फ्रेंड्स, दूरदृष्टि दोष। और देखिए दूरदृष्टि दोष को यदि आपको दूर करना है तो कौन सा लेंस आपके चश्मे में होना चाहिए उसको लिख लीजिए। तो ये होता है आपका उत्तल लेंस। कौन सा होता है, उत्तल लेंस, ठीक है फ्रेंड्स। आपको निकट दृष्टि दोष और दूरदृष्टि दोष पढ़ाए हैं, ठीक है, तो आप इसको ध्यान से देखिए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इतना देने के बाद अब देखिए दिया क्या है कि एक दूरदृष्टि दोष वाले मनुष्य का निकट बिंदु कितना आपका है, 150 सेंटीमीटर है, ठीक है। कितना है आपका 50, 150, यानी कहने का मतलब है कि आपका निकट बिंदु मतलब होता है कि वहाँ पर प्रतिबिंब बन रहा है, जिससे मनुष्य क्या होता है स्पष्ट रूप से देख पाता है ना, नहीं देखो निकट बिंदु कितना है इसके लिए, दूरदृष्टि दोष के लिए 150 है, तो इसका मतलब ये किसका मान दिया है, भी का मान दिया है फ्रेंड्स, ठीक है। तो कितना है 150 सेंटीमीटर। और देखिए फ्रेंड्स इसमें जो प्रतिबिंब बनता है तो इसमें जो कहाँ पे लेंगे, माइनस में होता है। और देखिए फ्रेंड्स यदि वह 25 सेंटीमीटर दूर रखी पुस्तक, ये देखिए रखी पुस्तक, जब पुस्तक रखा गया है यानी कि लेंस से वस्तु की दूरी कितना दिया है, तो यू का मान दिया है आपका 25 सेंटीमीटर। और देखिए आपका यू का मान भी किसमें होता है, माइनस में होता है, तो यू का मान भी माइनस में रखेंगे। देखिए फ्रेंड्स जब वस्तु को रखा जाता है तो वह वस्तु की दूरी यानी यू का मान होता है, तो ये यू का मान हो गया। और जब निकट बिंदु यानी निकट बिंदु मतलब वो वस्तु को वहाँ पे देख रहा है, तो इसका मतलब हुआ कि उसका आपको क्या हुआ कि वहाँ पे उसका प्रतिबिंब बन रहा है। जब प्रतिबिंब बनता है तो वहाँ पे क्या होता है कि भी का मान होता है, ठीक है। अब इसमें कह रहा है कि आप पहले कि कैसा फोकस दूरी ज्ञात करना है, तो आपको अभी बताएं कि चाहे उत्तल लेंस हो चाहे अवतल लेंस हो, दोनों के लिए एक ही फार्मूला होता है। तो यहाँ पे देखिए वन अपान एफ बराबर one upon V minus one upon U होता है, यही होता है इसका, ठीक। अब यहाँ पे इसका मान रख के हल कर लीजिए। देखिए वन अपान एफ बराबर वन अपान भी का मान कितना दिया, माइनस एक सौ पचास दिया है, माइनस वन अपान ये कितना दिया है, माइनस पच्चीस दिया है, ठीक है। अब भिन्न की तरह जैसे जोड़ घटाना होता है इसको हल कर लेते हैं। देखिए एक बटा की एफ बराबर, देखिए माइनस नीचे तो माइनस ऊपर करेंगे तो एक सौ पचास हो जाएगा, ये माइनस ही इस माइनस क्या कर देगा, प्लस में बदल जाएगा तो एक सौ पच्चीस हो जाएगा। अब इसका देखिए एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम कितना होगा, एक सौ पचास और पच्चीस का निकालेंगे तो एक सौ पचास होगा। एक सौ पचास एक सौ पचास के भाग देंगे एक, तो यहाँ गुणा करें एक हो जाएगा प्लस, ठीक है, और पच्चीस का भाग देंगे एक सौ पचास में। देखिए फ्रेंड्स अब क्या करेंगे, जैसे इस पच्चीस का इस डेढ़ सौ में भाग देंगे कितना, छः बार में जाएगा, छः का एक करेंगे छः। देखिए फ्रेंड्स आपको भिन्न का जोड़ घटाना, अब दस में आ गए हैं तो आप सभी को भिन्न का जोड़ घटाना आता होगा। अब भिन्न का ये जोड़ घटाना ही होता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करेंगे, छः में से एक घटाएंगे कितना होगा, पाँच बटा के एक सौ पचास हो जाएगा, वन अपन एफ यहाँ पे हो जाएगा वन अपन एफ, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे क्या करना है आपको, पाँच के हम पाँच, पाँच दे पंद्रह, तीस बार में कटेगा। अब तीस का एक में गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, तीस, एफ का एक में गुणा करेंगे एफ हो जाएगा, मतलब यहाँ पे तिर्यक गुणा किया जाता है, ऐसे तिर्यक गुणा कर लिया जाता है, ठीक है। अब देखिए इसको यहाँ पे लिख लीजिए एफ बराबर तीस, सब सेंटीमीटर में है तो ये भी सेंटीमीटर में आएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान दीजिए क्या इसमें आ रहा है, प्लस है ना तो प्लस में आएगा, मतलब माइनस का चिन्ह नहीं होता तो वो प्लस में आता है, यानी इसकी फोकस दूरी कितना हुआ फ्रेंड्स, जो कि आपसे पूछा है। यहाँ पे देखिए इसको लिख लीजिए फोकस दूरी, क्या लिखेंगे फ्रेंड्स, फोकस दूरी बराबर प्लस तीस सेंटीमीटर, ठीक है। ये हुआ आपका फोकस दूरी, ये भी आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें पूछा है कि कौन सा लेंस आप प्रयोग करेंगे। यहाँ पे लिख लीजिएगा कि निकट दृष्टि, सॉरी दूर दृष्टि दोष है सवाल में ना, तो दूर दृष्टि, दूर दृष्टि दोष को दूर करने के लिए, करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको लिखना रहता है फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ फोकस दूरी पूछा था, फोकस दूरी निकालिए, कौन सा लेंस प्रयोग किया जाता है, कौन सा लेंस यहाँ पे लिख दिया, ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स यदि आपको निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष में किसी प्रकार का डाउट होता है तो आप जाके वीडियो देख लीजिए, आपको निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष भी बताए हैं, उसमें आपको ये भी समझाए हैं कि कब एफ का मान प्लस होता है, कब भी का मान माइनस लेते हैं, ठीक है, कब यू का मान माइनस होता है, सब आपको बाकायदे लिख के बताएं हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका तीसरा नंबर का सवाल है जो प्रिज्म से आपको निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष हल करा चुके हैं। अब देखेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे आपका प्रिज्म से संबंधित सवाल। देखिए जो तीसरा सवाल है कि एक प्रिज्म का कोण साठ अंश तथा अल्पतम विचलन कोण अड़तीस अंश है, प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। यहाँ पे साइन उनचास अंश का मान दिया है जीरो दशमलव सात पाँच, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पहले लिखिएगा आप हल, ठीक है। देखिए जब यहाँ पे लिखेंगे हल, अब देखिए लिखने के बाद फ्रेंड्स अब क्या करेंगे, अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स प्रिज्म का कोण देखिए लिखेंगे, प्रिज्म, प्रिज्म कोण। अब प्रिज्म कोण को आप पता है फ्रेंड्स कि ए से दर्शाते हैं, इसका मान कितना दिया है, साठ अंश दिया। देखिए यहाँ पे क्या दिया, प्रिज्म कोण साठ अंश, जिसे ए से दिखाते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद आपका विचलन कोण यानी अल्पतम विचलन कोण दिया ना यहाँ पे, अल्पतम विचलन कोण, तो यहाँ पे लिखिए विचलन, विचलन कोण, विचलन कोण को फ्रेंड्स आप डेल यम से दिखाते हैं, किसे दिखाते हैं, डेल यम से, ठीक है। ये होता है आपका अड़तीस अंश, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इतना लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अपवर्तनांक का फार्मूला लिखना है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स अपवर्तनांक, अपवर्तनांक प्रिज्म के लिए अपवर्तनांक, अपवर्तनांक को एन से दिखाते हैं। एन बराबर फार्मूला होगा फ्रेंड्स कि साइन कोष्ट में A plus del M upon two, ठीक है, कोष्टक बंद हो जाएगा आपका। इसके अपान में होता है यहाँ पे कि साइन ए अपान टू, ठीक है। अब देखिए इतना ये फार्मूला होता है। अब फार्मूला पे आपको फ्रेंड्स क्या करना है, बस मान रखना है। चलिए मान रख के हल करते हैं। देखिए यहाँ पे अपवर्तनांक एन बराबर, ठीक है, देखिए साइन लिखा है तो साइन लिखिए, ए का मान कितना दिया है फ्रेंड्स साठ अंश, तो यहाँ पर कोष्टक बना लीजिए, यहाँ पर लिखिए साठ प्लस डेल एम का मान अड़तीस अंश अपान बटा के दो। अब इसके अपान में साइन ए का मान कितना दिया है साठ बटा के दो, ठीक है। इतना लिखने के बाद बस इसको हल कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए जब हल करेंगे तो साइन साठ में अड़तीस जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा अंठानवे अंश बटा के दो, इसके अपान में साइन देखिए दो का भाग साठ में देंगे कितना हो जाएगा तीस अंश हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर लिख लेते हैं कि साइन दो का बाद अंठानवे देंगे कितना हो जाएगा उनचास अंश बटा के साइन तीस अंश हो जाएगा, ठीक है। इतना लिखने के बाद फ्रेंड्स अब इसके मान को आप लिख लीजिए। चलिए मान के लिखते हैं। देखिए फ्रेंड्स साइन उनचास अंश, अभी आपको देखिए पहले इसमें सवाल में दिया था कि साइन उनचास अंश का मान कितना होता है जीरो दशमलव सात पाँच होता है, तो यहाँ पर रखिए जीरो दशमलव सात पाँच, ठीक है। कितना रखना है साइन उनचास की जगह पे, साइन उनचास की जगह पर रखना है जीरो दशमलव सात पाँच अपान। देखिए साइन तीस अंश का मान कितना होता है, साइन तीस अंश का मान होता है एक बटा के दो होता है, ठीक है। देखिए जीरो दशमलव सात पाँच ये इसके बटा में तो ये ऊपर भिन्न जाएगा तो पलट जाता है, दो बटा के एक हो जाता है। अब गुणा कर लीजिए, देखिए दो पाँच दस, दो सात चौदह, एक पंद्रह, ठीक है। और इसके बटा में देखिए एक है तो एक का भाग दें या गुणा करें, इसके मान में किसी प्रकार का अंतर आता नहीं है, ठीक है। देखिए कांक पे दशमलव एक दो, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, कितना होगा एक दशमलव पाँच जीरो। और यही क्या है आपका यन यन यन, यानी आपका अपवर्तनांक कितना आया फ्रेंड्स। देखिए यही आपका अपवर्तनांक का मान आ जाता है कि एक दशमलव पाँच जीरो, या इसको आप लिख सकते हैं यन बराबर एक दशमलव पाँच लिख सकते हैं, इसलिए कि इस इस जीरो का यहाँ पर कोई मतलब नहीं थी, यन बराबर एक दशमलव पाँच। और यही क्या है आपका अपवर्तनांक है, क्या है अपवर्तनांक, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आप सभी के देखिए दर्पण पार्ट वन में अपलोड कर चुके हैं, लेंस के सभी इंपॉर्टेंट सवाल आपको बता चुके हैं, फिर इसके बाद अपवर्तनांक के जो आपके सवाल बढ़ते हैं वो भी बता चुके हैं, फिर इसके अलावा आपका मानव नेत्र मानव नेत्र के निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष के सवाल बता चुके हैं और प्रिज्म के भी आपके सवाल बता चुके हैं। तो फ्रेंड्स, ये जितने भी आप बस इतने सवालों को हल करके चले जाइए, आप बोर्ड के एग्जाम में इन्हीं में से आपको सवाल पूछेगा। फ्रेंड्स, आपको जो पार्ट फाइव आएगा जिसमें आप सभी को विद्युत के इम्पोर्टेंट सवाल बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें।